Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. Guys, हम बहुत ही बड़ी खबर लेकर के प्रेजेंट हैं और सजेस्ट करने के लिए यदि पूरी वीडियो नहीं देखी तो हो सकता है आपसे भूल हो सकती है। चलिए देखेंगे प्रवेश पत्र संग दो पहचान पत्र लाना है और परीक्षा सेंटर पर, ठीक है। तो क्या कौन सा लाना है प्रवेश पत्र के साथ क्या करना है, तो यदि वीडियो नहीं देखे तो आप कुछ भूल कर जा सकते हैं, ठीक है। थोड़ी सी भूल से ही छूट सकता है पेपर और पूरी वीडियो ज़रूर देखें, आपको पूरा अपडेट दिया जाएगा, कहीं आप न कर जाएँ ऐसी भूल, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे UPTET के लिए है, परीक्षा में बैठने से वंचित न हो जाए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, हम आपको पूरा अपडेट न्यूज़ से परिचित कराते हैं। यहाँ पे आपके सामने दिख रहा होगा ये अपडेट न्यूज़ है। लखनऊ टीईटी 2018 में परीक्षा को अपने प्रवेश पत्र के साथ दो दो पहचान पत्र भी रखने होंगे। एक तो वह पहचान पत्र जिसका उल्लेख फॉर्म में किया है, फॉर्म भरते समय जो आपने पहचान लगाया हुआ है, पैन कार्ड और या तो आपने पहचान पत्र लगाया, वोटर आईडी, तो आप ले जा सकते हैं। दूसरी जो है बीटीसी या बीएड के किसी भी सेमेस्टर के कोई भी मूल अंक पत्र ले जाना है, ठीक है, अंक प्रमाण पत्र ले जाने हैं। अब यहाँ पे इसलिए कहा है कि सेमेस्टर, किसी भी सेमेस्टर का, क्योंकि कुछ बच्चे जो है चौथे सेमेस्टर का भी एग्ज़ाम दिए हुए उनका रिजल्ट नहीं आया है, तो आप किसी भी एक सेमेस्टर का आपको प्रूफ लेके जाना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बहुत बड़ी चेतावनी है कि टीईटी 2018 का आवेदन, सॉरी आयोजन 18 नवंबर को किया जा रहा है, ठीक है। और इस बार लगभग 18 लाख अभ्यर्थी टीईटी मतलब UPTET दे रहे हैं। अपर मुख्य सचिव डॉक्टर प्रभात कुमार ने कहा कि इनमें से किसी एक प्रमाण पत्र के नहीं होने पर परीक्षा में बैठने से रोका जा सकता है, आपत्ति की जा सकती है। तो गाइस ऐसी इतनी छोटी सी गलती आप न कर जाए जो कि बहुत बड़ी बन जाए। तो यहाँ पे इन्होंने निर्देश दिए हुए हैं कि ये दो, एक क्या, एक तो अंक प्रमाण पत्र ले जाना है किसी भी सेमेस्टर का, या बीटीसी का हो या बीएड का हो। दूसरा एक जो आप फॉर्म के साथ आपने फिल किया है, ठीक है। दोनों में से कोई एक साथ में न होने के कारण आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, एग्ज़ाम नहीं दे सकते। तो ऐसी गलती न करें, आपको इसलिए सुझाव दिए हैं और आप अपने पूरे प्रूफ के साथ, तैयारी के साथ एग्ज़ाम सेंटर पर पहुँचें, वो भी टाइम से।